हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं पार्ट एक कक्षा ग्यारहवीं की पोल साइंस का, जिसका नाम है जी संविधान क्या और क्यों। और आज करने वाले हैं हम इसका पार्ट नंबर सेकंड, यानी फर्स्ट पार्ट पहले अपलोड हो चुका है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में देख, दे रखा है, पहले वो जाकर देखना, तभी आपको चैप्टर अच्छे से क्लियर होगा। मेरे को पता है बहुत ज़्यादा टाइम हो गया फर्स्ट पार्ट को अपलोड करे हुए। बात यह है लैपटॉप खराब हो गया था, पूरा रीसेट करना पड़ा, सारे नोट्स डिलीट हो गए थे, तो इस चैप्टर के नोट्स मेरे को दोबारा बनाने पड़े। ठीक है, पहले बाकी चैप्टर के नोट्स जो पेंडिंग थे उनको क्लियर किया है, उसके बाद इसके बनाए हैं नोट्स, तो इसलिए टाइम लग गया। हाथ जोड़ के आपसे माफ़ी। ठीक है, चलो जी, अब चैप्टर पे जाने से पहले यानी सेकंड पार्ट शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमने क्लास इलेवेंथ का जो Arts के लिए Telegram Channel था वो बना दिया है। 763 बच्चे यहाँ पर पहले से एडेड हैं। आपको पता है मैं नोट से पढ़ाता हूँ, तो जो नोट्स है ना वो वेबसाइट पे अपलोड करने में कभी कभार थोड़ा टाइम लग जाता है। जैसे आपको पता है कि हमारी वेबसाइट भी है, तो वेबसाइट पे अपलोड करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। तो मैं क्या करता हूँ कि यहीं पर Telegram Channel पर डाल देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रही है इंग्लिश के अंदर, मैं हिंदी के अंदर भी दिखा देता हूँ, ये देखो हिंदी के अंदर। और साथ में ना मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अपलोड करते रहता हूँ और आपसे सजेशन लेता रहता हूँ कि कौन सी वीडियो आनी चाहिए, कौन सी वीडियो नहीं आनी चाहिए पहले। ओके, जैसे कि ये देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने हिस्ट्री के बनाए थे आपके लिए, तो मैंने बताया है कि इसको आप अच्छे से लर्न कर लेना। ओके, और एमसीक्यू वगैरह भी मैं यहीं पर पूछूंगा आपसे, ठीक है, तो आप इसको ज्वाइन कर लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इससे है ना एक ग्रुप भी कनेक्टेड है, ठीक है, और वहाँ पर आप मेरे से मैसेज पर बात भी कर पाओगे। मैं जल्दी ही उसको ओपन कर दूंगा, मतलब अभी देखो ये आप मैसेज नहीं कर पाओगे इस ग्रुप पे, बट जल्दी इसको ओपन कर दूंगा मैं आपके लिए भी, ठीक है, तो आप ज्वाइन कर लेना। चलो जी, अब करते हैं जी अपना चैप्टर शुरू। बट उससे पहले मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा। अगर दो क्वेश्चन का आंसर आपको आता होगा, फर्स्ट पार्ट से पूछूंगा, तभी आप इस पार्ट को कंटिन्यू करना बच्चे, ठीक है, नहीं तो आप एक बार दोबारा फर्स्ट पार्ट देखकर आ जाना, चीजें अच्छे से रिवाइज हो जाएगी। दो क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन तो यह है कि आप मेरे को ये बताओ कि हमारे संविधान को बनने में टोटल कितना टाइम लगा। बहुत ईजीएस्ट क्वेश्चन है, दस साल लगे, पांच साल लगे, छह साल लगे, कितने महीने लगे, कितने दिन लगे, ये बताना आपको। दूसरा क्वेश्चन है कि आप मेरे को ये बताओ कि हमारा संविधान कब लागू हुआ, लागू कब हुआ, ये भी बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। चलो जी, अब अपना सेकंड पार्ट हम शुरू करते हैं। तो फर्स्ट पार्ट में हम सारे के सारे टॉपिक देख चुके थे, बेसिकली लास्ट टॉपिक हमने देखा था संविधान सभा का स्वरूप। आज हम देखेंगे संविधान सभा की संरचना, ठीक है। देखो बेसिकली संविधान सभा में टोटल आठ समितियां थी। आपको याद रखना है कि हमारे संविधान सभा में ना टोटल आपको पता है स्टार्टिंग में 389 मेंबर थे, तो उनसे है ना आठ कमेटियां बनाई गई, ठीक है। और उसमें से सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण समितियां थी ना वो थी हमारी कौन सी, प्रारूप समिति। याद रखना है प्रारूप समिति जो थी वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण थी। अभी बताऊंगा इसका काम क्या था, हर समिति का अलग अलग काम था। तो जो प्रारूप समिति थी वो सात सदस्य वाली समिति थी, मतलब इसमें टोटल सात मेंबर थे, और ये बनाई गई थी उनतीस अगस्त 1947 को। अब प्रारूप समिति का काम क्या था? प्रारूप समिति का काम था संविधान का मसौदा तैयार करना। मसौदा का मतलब एक तरह से इंडेक्सिंग करना, कौन सी चीज पहले आनी चाहिए, कौन सी चीज बाद में आनी चाहिए, और कुछ चीजें ऐड करना, बेसिकली ये काम था। और सबसे ज़्यादा मेन जो समिति थी वो यही वाली थी, प्रारूप समिति, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि जो प्रारूप समिति थे उसके प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, पता ही है, है ना। और वो जो हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे उनको हमारे संविधान का वास्तुकार यानी इंग्लिश में बोले तो आर्किटेक्ट भी माना जाता है, ठीक है। और इसी वजह से क्योंकि प्रारूप समिति बहुत ज़्यादा मेन थी और उसके अध्यक्ष हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, इसलिए हमारे आप कह सकते हो कि संविधान में भी जो महत्वपूर्ण रोल है वो भीमराव अंबेडकर जी का माना जाता है, ठीक है। जब हमारा संविधान बिल्कुल रेडी हुआ था और लागू हुआ था, कब? 26 जनवरी को 1950 में हमारा संविधान लागू हुआ था, 1950 में। जब हमारा संविधान लागू हुआ था ना, तो हमारे संविधान में टोटल मिला के 395 लेख नहीं है, इसको अनुच्छेद कर लेना। आप क्या कर रहे हो, मतलब मैं जब notes में मतलब आपको करने की जरूरत नहीं है, मैं notes में अभी इसको चेंज कर दूंगा, सही कर दूंगा और उसके बाद हमारे Telegram Channel पर डालूंगा। जैसे आप अभी देख सकते हो, अभी मैंने नहीं डाले तो इसको सही करके डालूंगा। तो हमारे जो बिल्कुल मूल संविधान था ना, जो 26 जनवरी 1950 में आया था, उसमें टोटल 395 अनुच्छेद थे, आर्टिकल थे जिसको हम बोलते हैं, 22 भाग थे यानी पार्ट थे, और 8 अनुसूचियां थी, शेड्यूल थे, ठीक है। और अभी बात करें तो हमारे संविधान में टोटल अक्टूबर 2021 तक 105 बार संशोधन हो चुके हैं। संशोधन का मतलब क्या है? चेंज हो चुके हैं। मतलब आपको पता है वो एक बुक है, समय के साथ चेंज होना चाहिए संविधान, बहुत सारी चीज़ें चेंज होती रहती है। तो मैं आपको बता दूं कि 2021 के अकॉर्डिंग देखिए तो हमारे संविधान में 105 बार संशोधन किए गए हैं। ऑल्दो ये बात आपको लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि जैसे जैसे साल बीतते जाएंगे संशोधन बढ़ते जाएंगे, है ना, पता ही है आपको बात। तो आप चाहो तो ये लाइन इग्नोर भी कर सकते हो, बट अगर आपको लिखनी है तो अक्टूबर 2021 स्पेसिफिकली मेंशन करके बताना, ठीक है बच्चे। चलो नेक्स्ट पॉइंट है कि संविधान सभा की बैठक जो थी वो 116 दिनों तक चल, 166 दिनों तक, 166 दिनों तक चली थी। इसका मतलब आप, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जैसे कि आप देखोगे ना, संविधान सभा की बैठक एक दिन छोड़ के एक दिन होती थी, ठीक है। तो ऐसे टोटल मिला के 166 दिनों तक हमारी संविधान सभा की बैठक चली, ठीक है। अब आते हैं जी नेक्स्ट टॉपिक पे कि संविधान सभा को सत्ता देने वाले कारक, ठीक है। संविधान सभा में है ना, मतलब आप बात करोगे ना तो संविधान सभा में बहुत पावर है। उस समय ना संविधान सभा को बहुत ज्यादा पावर दी गई थी, लोग संविधान सभा की बहुत रिस्पेक्ट करते थे, ठीक है। रीजन क्या थे, लोग जो है वो इतना विश्वास क्यों करते थे संविधान सभा पे, इतना ज्यादा पावर कैसे दे दी गई थी संविधान सभा को कि जी संविधान बनाओ, अपने तरीके से कानून बनाओ। इसके दो बहुत बड़े रीजन थे। लोग बहुत ज्यादा विश्वास करते थे। क्यों विश्वास करते थे? पहला था जी विचार विमर्श का सिद्धांत, ठीक है। आप नोटिस कर रहे होगे यार ये वाला क्वेश्चन सर हमने कभी पहले फर्स्ट पार्ट में भी तो देखा था, मैं आपको दिखा देता हूं ताकि इन दो क्वेश्चन में आप कंफ्यूज ना हो, है ना। तो ये आप ये, ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, कि हमारे संविधान के प्रभावी होने के कारण, और यहाँ पर जो है वो अलग चीज़ लिखी हुई है कि हमारे संविधान सभा को सत्ता देने वाले कारक कौन कौन से थे। दोनों अलग अलग क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमारे संविधान सभा के पास इतनी पावर कैसे आती थी? दो रीजन से आती थी। पहला था जी विचार विमर्श का सिद्धांत। हम विचार विमर्श का मतलब होता है बातचीत।
हमारे जो लोग थे, भारत के लोग थे उस समय, उनको पता था कि हमारा संविधान जो है वो हर चीज़ पर बहस कर रहा है और वो अच्छी चीज़ें ही संविधान में डालेगा। क्योंकि अब जब बहस होती है तो कोई गलत चीज़ अगर कोई बोलेगा तो बाकी सौ लोग जो हैं वो उसको रोकेंगे, बाकी संविधान सभा के सदस्य उसको रोकेंगे। तो इसलिए जो नॉर्मल लोग हैं उनका बहुत ज़्यादा विश्वास था संविधान सभा में, क्योंकि विचार विमर्श का सिद्धांत रखा गया था और हर चीज़ पे बातचीत होती थी, बहस होती थी और उसके बाद उसी चीज़ को संविधान में डाला जाता था, बातचीत करके संविधान में डाला जाता था। तो इसी वजह से संविधान सभा के पास बहुत ज़्यादा सत्ता थी, ठीक है। और ये मैं पढ़ के सुनाऊंगा, डोंट वरी। दूसरा था कार्यविधि। कार्यविधि का मतलब क्या है? प्रोसीजर फॉलो होता था, ठीक है। हमारे संविधान सभा में मैक्सिमम मेंबर ऐसे थे जिनकी एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती थी। मैं आपको बता दूं, जवाहरलाल नेहरू की भीमराव अंबेडकर जी से नहीं बनती थी, आ, हमारे भीमराव अंबेडकर की गांधी जी से और जवाहरलाल नेहरू से नहीं बनती थी। अगर मैं बात कर दूं सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जवाहरलाल नेहरू से नहीं बनती थी और जवाहरलाल नेहरू की सरदार वल्लभ भाई पटेल से नहीं बनती थी। बट फिर भी इन सब ने साथ में आकर संविधान बनाया और बैठकर हर चीज़ों पर बहस करी, अच्छी चीज़ें संविधान में डाली। इससे पता चलता है कि प्रोसीजर अपनाया गया। ऐसा नहीं है कि जवाहरलाल नेहरू जिस मीटिंग में आ रहे हैं उस मीटिंग में हमारे सरदार पटेल नहीं आ रहे, है ना, ऐसा नहीं था। सारे के सारे आते थे, दूसरे से दिक्कत है फिर भी आते थे, ठीक है जी। आई होप ये बात आपको पता चल गई हो। तो इससे हमें पता चलता है कि हमारे संविधान सभा में एक प्रोसीजर फॉलो किया गया है, है ना, अच्छा सा प्रोसीजर फॉलो किया गया है। मतभेद थे सब में, फिर भी बैठकर शांति से उस मतभेद को साइड में रख के संविधान को अच्छा बनाने की कोशिश की गई है। इसलिए हमारे उस समय भारत के लोगों को बहुत ज़्यादा विश्वास था कि जी हाँ, ये प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं, ये विचार विमर्श का सिद्धांत फॉलो कर रहे हैं, कार्यविधि फॉलो कर रहे हैं अच्छे से। तो इसीलिए हमारे संविधान के पास इतनी सत्ता थी। अब इसको पॉइंट को पढ़ते हैं, विचार विमर्श वाले पॉइंट को पढ़ते हैं हम, ठीक है। जो संविधान, ये जो भी छोटी छोटी मिस्टेक है ना, डोंट वरी, मैं सही कर दूंगा, ओके। संविधान सभा को असली ताकत इस बात से मिल रही थी कि वह सार्वजनिक हित में काम कर रही थी, है ना, सब लोगों के लिए काम कर रही थी, इसलिए लोग भी संविधान सभा को एक तरह से पावर दे रहे थे, हाँ जी करो आप, बनाओ संविधान बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ये वाला, है ना। तो इसके सदस्य ने चर्चा व तर्कपूर्ण बहसों पर काफी जोर दिया, बहस करते थे और तर्कपूर्ण बहस होती थी, है ना। उन्होंने सिर्फ अपने हितों की बात नहीं की, बल्कि अपनी सोच और फैसले के पक्ष में अन्य सदस्यों को सैद्धांतिक कारण दिए जो देश के हित में थे। मतलब उन्होंने ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपनी, अपने बारे में या अपनी कम्युनिटी के बारे में सोचा, नहीं, ठीक है। जैसे कि मान लो कोई, कोई गुजराती बोलने वाला है, तो ऐसा नहीं है कि उसने सिर्फ गुजरातियों के लिए बोला कि सिर्फ गुजरातियों के लिए करो। कोई महाराष्ट्र से आता है तो ऐसा नहीं कि उसने मराठियों के लिए बोला, या कोई बंगाल से आता है तो बंग... ऐसा नहीं था। सारे के सारे जो संविधान सभा के मेंबर थे उन्होंने अपनी कम्युनिटी और अपने हित को साइड में रख दिया, ठीक है। और जो चीज देश के हित में थी उसी को संविधान में डाला विचार विमर्श करके। और अगर कोई बात अगर उनको लगती थी ना तो वो उस पर बहस करते थे। जैसे कि कोई बात अगर मेरे को अच्छी लग रही है तो मैं बताऊंगा मेरे को अच्छी क्यों लग रही है, समझ रहे हो। और किसी बंदे को कोई चीज मेरे, मेरे जो मैं, अ, बात लेकर आया हूं उस पर अगर किसी को दिक्कत है तो वो सवाल पूछेगा तो मैं जवाब दूंगा उसको, है ना, अच्छे से जवाब दूंगा, एक सैद्धांतिक कारण बताऊंगा ताकि वो भी हाँ मेरी बात से, अ, संतुष्ट हो जाए और फिर उसको संविधान में डाले, ठीक है। चलो दूसरा था जी कार्यविधि। कार्यविधि का क्या मतलब है कि संविधान सभा में आमतौर पर विभिन्न सदस्य की आठ प्रमुख समितियां थी, बताइए आपको। और इन समिति के जो अध्यक्षता थे वो जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल और भीमराव अंबेडकर जी ने करी थी। यह वह पुरुष नहीं थे जो, अ, बहुत सी बातों पर एक दूसरे से सहमत थे, मतलब इनकी एक दूसरे से नहीं बनती थी, सिंपल। अंबेडकर जी तो कांग्रेस और गांधी जी के कड़े आलोचक थे, मतलब वो तो बहुत खराब मानते थे गांधी जी और कांग्रेस को। क्यों मानते, खराब नहीं, बेसिकली आलोचक थे, बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते थे। क्यों? वो ये कहते थे कि हमारे जो गांधी जी और जो कांग्रेस, ये दोनों की दोनों अनुसूचित जातियों के उत्थान के लिए, उनके आगे बढ़ने के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए कुछ काम नहीं कर रहे। तो ये आरोप लगाते थे कि जो गांधी जी है और जो कांग्रेस है वो अनुसूचित जातियों के लिए, एस सी एस टी के लिए, आगे काम नहीं कर रही, उनको बढ़ावा नहीं दे रही, ठीक है, उनको आगे नहीं बढ़ा रही। जो पटेल जी थे हमारे, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनकी गुजरात में बहुत बड़ा स्टैचू लगा हुआ है, है ना, स्टैचू ऑफ यूनिटी। कभी आप ट्वेल्थ में आओगे ना तो आपको पता चलेगा सरदार जो पटेल है उनका कितना बड़ा रोल था। और नेहरू जी बहुत से मुद्दे पर एक दूसरे से अहमत, असहमत थे, तो इन दोनों की भी नहीं बनती थी। फिर भी, फिर भी सबने साथ मिलकर काम किया। हमारे अंबेडकर जी भी गांधी जी और कांग्रेस के साथ बैठकर, और पटेल जी और हमारे नेहरू जी, इन सब सबने साथ में बैठकर काम किया। प्रत्येक कमेटी ने आमतौर पर संविधान के कुछ प्रावधानों का प्रारूप तैयार किया, जिन पर बाद में संविधान सभा, ठीक है, विधानसभा नहीं संविधान सभा, संविधान सभा में चर्चा की गई। आमतौर पर यह प्रयास किया गया कि फैसले आम राय से हो, आम राय से मतलब सबकी सहमति से हो, और कोई भी प्रावधान किसी खास हित समूह के पक्ष में ना हो। कोई प्रावधान पर निर्णय मत विभाजन करके भी लिए गए, कई कई प्रावधान पर निर्णय मत विभाजन करके भी लिए गए। इसका मतलब है कि प्रत्येक जो कमेटी थी आमतौर पर संविधान के कुछ प्रावधानों का प्रारूप तैयार किया, जिन पर बाद में बहस की जाती थी संविधान सभा में, ओके। और आमतौर पर ट्राई किया जाता था कि जिन पर सबकी सहमति है ना उसी को संविधान में डाला जाए, और अगर कभी ज्यादा बहस हो जाती थी और कंफर्म नहीं हो पाता था कि डाले ना डाले, तो फिर वोटिंग होती थी, ठीक है। और साथ ही में संविधान सभा में हुई चर्चा को बारीकी से लिखा जाता था तथा इसके सत्र अखबारों में आम लोगों के लिए खोले हुए थे, जिससे लोगों को बेसिकली विश्वास हुआ कि हाँ जी, अगर हमारे लिए कोई चीज़ खोली जा रही है और हमें भी नियंत्रण, निमंत्रण दिया जा रहा है, आ, आ, आकर बहस देखने का मौका दिया जा रहा है, इसका मतलब वो अपना काम अच्छे से ही कर रहे होंगे, है ना। तो ये दो चीजें हैं जिसकी वजह से हमारे संविधान सभा को सत्ता मिलती है, पावर मिलती है। कौन कौन से? एक तो विच, विचार विमर्श का सिद्धांत, जिसकी वजह से लोगों को बहुत विश्वास हो गया कि हाँ जी हर चीज पर बहस करके ही संविधान में डाल रहे हैं। दूसरा कार्यविधि यानी प्रोसीजर, जो प्रोसीजर फॉलो हो रहा था कि सब सबकी एक दूसरे से नहीं बनती थी, फिर भी साथ में आकर बैठकर एक अच्छे से प्रोसीजर फॉलो किया, बहस होने पर अगर कोई मुद्दा सेटल नहीं होता था तो उस पर वोटिंग की गई। तो ये जो है कार्यविधि जो है वो संविधान सभा को सत्ता देती थी, ठीक है, और लोगों का विश्वास बढ़ाती थी। अब आते हैं जी नेक्स्ट वाले टॉपिक पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा पांच नंबर के आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा आपको। क्वेश्चन क्या है कि हमारा जो संविधान है ना, उसके बहुत सारे जो प्रोविजन है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो है वो अलग अलग देशों के संविधान से ली गई है। तो किस किस देश से क्या क्या लिया गया है वो आपको बताना है। अब है ना, इससे रिलेटेड एक पांच नंबर में क्वेश्चन आ सकता है कि ये बताओ कि हमने कौन कौन से प्रावधान अलग अलग देशों से किन किन देशों से लिए है। यहाँ आपको अलग से एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, जैसे कि ये बताओ कि कानून निर्माण की विधि हमने किस देश से ली, तो आपको पता चलेगा कि ब्रिटिश संविधान से ली, आपको ये लिख कर आना है, है ना। तो ऐसे चलो मैं सारा बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम बात करते हैं ब्रिटिश संविधान कि हमने ब्रिटिश संविधान से कौन कौन सी चीज़ें ली है, ठीक है। तो सबसे पहला तो लिया है हमने सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि आपको पता है कि जिस पार्टी को सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं उसको वो जीत जाती है। तो ये वाला जो फैसला है, ये हमने, ये वाली जो चीज़ है, ये हमने ब्रिटिश संविधान से लिया है। आप बोलोगे सर ये कैसी बात है, अब जिसको ज़्यादा वोट मिले वही जीतेगा ना? नहीं, ऐसा नहीं होता। बहुत सारे देशों में ऐसा होता है कि जैसे हंड्रेड परसेंट लोगों ने आ, किसी, जैसे लोग हैं, ठीक है, ए बी सी डी चार पार्टी है, किसी पार्टी लोगों ने एक पार्टी को पचास परसेंट वोट दिए और बाकी को पच्चीस परसेंट दिए, इसको पाँच परसेंट दिए और इसको बीस परसेंट दिए। तो ए पार्टी के पचास परसेंट लोग ही पार्लियामेंट में बैठेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि ए पार्टी जीती है तो ए पार्टी के सारे बैठेंगे, ऐसा नहीं होता था। मतलब ज, जो जितने जितने परसेंट पे वोट मिले उसी के अकॉर्डिंग बैठते थे। बट ऐसा हमारे भारत में नहीं है। जो पार्टी जीतती है, जिसको ज़्यादा वोट मिलते हैं, बेसिकली जैसे कि मान लो आपका एमएलए है, ठीक है, आपके एमएलए को ज़्यादा वोट मिले हैं, है ना, फिफ्टी वन परसेंट से ज़्यादा मिले हैं, ज़्यादा वोट मिले हैं, तो वो जीत गया, ठीक है, खत्म, वही रहेगा पाँच साल तक। ऐसा नहीं है कि वो कोई दूसरा बोलेगा मेरे को पच्चीस परसेंट वोट मिले हैं तो पाँच साल में से एक महीना मेरा होना चाहिए, ऐसा नहीं कर सकता वो, ठीक है। तो पहला है सर्वाधिक मतों के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला। ये जो है वो अच्छे से समझ आएगा जब हम चैप्टर नंबर थ्री चुनाव वाला पढ़ेंगे, चुनाव और प्रतिनिधि वाला चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि सरकार का संसदीय स्वरूप। आपको पता है भारत में संसदीय स्वरूप है, ठीक है, यानी संसद वगैरह है, संसदीय प्रणाली है, तो ये भी हमने ब्रिटिश संविधान से लिया था। नेक्स्ट पॉइंट है कानून के शासन का विचार, यानी कानून कैसे बनना चाहिए, है ना, और कानून जो है वो किस तरीके से कानून को बनाना है और कानून को लागू कैसे करना है, तो ये भी चीज़ हमने ब्रिटिश संविधान से ली थी। नेक्स्ट है कि विधायिका के अध्यक्ष का पद और उनकी भूमिका। जो विधायिका के अध्यक्ष होते हैं, विधायिका का मतलब होता है जैसे कि लोकसभा, राज्यसभा और विधायिका होते हैं, उनके जो स्पीकर होते हैं ना, तो उनके पास क्या क्या पावर है। जैसे आपको पता है अभी ओम बिरला है, है ना, अभी हमारे जो लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं वो ओम बिरला हैं, तो उनके पास क्या क्या पावर है, उनकी क्या भूमिका है, ये बेसिकली हमने ब्रिटिश संविधान से लिया है। और कानून निर्माण की विधि, तो आपको पता है कानून कैसे बनता है, पहले लोकसभा में जाके वोटिंग होती है, फिर राज्यसभा में जाके वोटिंग होती है, है ना। ये जो है वो चैप्टर नंबर फाइव सिक्स में पढ़ोगे आप इसके बारे में। ओके, उसके बाद प्रेसिडेंट के पास जाता है, राष्ट्रपति के पास जाता है, सिग्नेचर होने के बाद कानून बनता है। ये चीज़ जो है वो हमने कहाँ से ली है, हमने ब्रिटिश संविधान से ली है। ब्रिटिश संविधान में ये चीज़ थी और यही हमने कॉपी करके अपने संविधान में डाल दी, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने ब्रिटिश संविधान से लिया। अगर किसी पॉइंट में दिक्कत हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछना है बिना डर के, डर तो क्यों ही लगेगा आपको, है ना, बट पूछना ज़रूर है, समझ रहे हो। चलो अमेरिका की बात करते हैं, हमने अमेरिका के संविधान से क्या लिया है, तो मौलिक अधिकारों की सूची। आपको पता है ना मौलिक अधिकार है ना, जैसे कि स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, ये मौलिक अधिकार जो है हमने अमेरिका के संविधान से लिया है और इससे रिलेटेड एक मार्क्स में क्वेश्चन पक्का बन सकता है। नेक्स्ट है न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता। आपको पता है इंडिया न्यायपालिका का मतलब कोर्ट वगैरह होता है, तो आपको पता है हमारे जो कोर्ट है वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, चाहे किसी के भी खिलाफ फैसला सुनाने हो, सुनाना हो, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो सीएम हो, एमएलए हो, एमपी हो, पीएम हो, किसी के खिलाफ भी फैसला सुनाना है तो हमारी कोर्ट डरती नहीं है, है ना, इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है। तो उसकी पावर कहाँ से आ रही है, अमेरिका के संविधान से आ रही है। मतलब अमेरिका के संविधान में जो न्यायपालिका को स्वतंत्रता दी गई थी वही हमने अपने संविधान में डाल दी। और न्यायिक पुनर्वलोकन, न्यायिक पुनर्वलोकन का मतलब क्या होता है, अगर मान लो कोई सरकार गलत कानून बना दे तो उसको उस पर रोक लगा सकती है हमारे, हमारी कोर्ट या न्यायपालिका, तो ये चीज़ भी हमने अमेरिका के संविधान से ली है, ठीक है। चलो आयरलैंड की बात करते हैं, तो आयरलैंड का संविधान जो है वहां से हमने राज्य के नीति निर्देश तत्व लिए हैं, यानी कुछ छोटे-छोटे कानून <clears throat> या छोटे-छोटे अधिकार, जैसे कि आ, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, पेंशन का कह सकते हो आप, तो ये हमने आयरलैंड की, के संविधान से लिया है। ऑल तो डायरेक्टली पेंशन नहीं है, ठीक है, अब ये मत समझना बिल्कुल पेंशन की ही बात हो रही है यहाँ पर, मैं बस बता रहा हूँ कि कुछ जो नॉर्मल अधिकार होते हैं ना, जैसे कि पेंशन का ही एग्जाम्पल ले लो आप, तो वो भी हमने जो राज्य के नीति निर्देश तत्व होते हैं ना, बेसिकली वो अधिकार जिनके उल्लंघन पे आप कोर्ट में नहीं जा सकते, वो अधिकार हमने आयरलैंड के संविधान से लिए हैं, ठीक है। राज्य के नीति निर्देश तत्व। अभी हम जो है मौलिक अधिकार, देखो मौलिक अधिकार का अगर आपका हनन होता है ना तो आप कोर्ट में जा सकते हो, राज्य के नीति निर्देश तत्व का हनन होता है तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते। मेरे कहने का मतलब क्या है कि अगर आपके साथ कोई भेदभाव करता है, कलर के नाम पे, फेस के कलर के नाम पे या आपकी फिजिकल उसके नाम पे, तो आप कोर्ट में जा सकते हो कि जी मेरी इक्वालिटी का या हनन हो रहा है, मेरे साथ भेदभाव हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ठीक है, तो आप कोर्ट में जा सकते हो, तो क्योंकि वो मौलिक अधिकार दे रखा है आपको, ठीक है। बट मान लो कि मिड डे मील होता है स्कूल में, अगर एक दिन मिड डे मील नहीं आया तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते। तो मिड डे मील वाला आप कह सकते हो कि राज्य के नीति निर्देश तत्व में आता है। आई होप मैं समझाने में सक्षम रहा, यानी ये चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दी, ठीक है। बाकी अभी अच्छ-, अच्छे से आएगा राज्य का नीति निर्देश तत्व और मौलिक अधिकार के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि फ्रांस का संविधान। तो फ्रांस के संविधान से आई होप आपने चैप्टर नंबर 1 पढ़ा हो क्लास नाइन्थ में, तो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत, ये बेसिकली हमने फ्रांस के संविधान से लिया है, ठीक है। चलो कनाडा के संविधान से सर क्या लिया है? कनाडा के संविधान से लिया हमने एक अर्ध संघात्मक सरकार, ठीक है। संघात्मक सरकार का मतलब क्या होता है? आपको पता है कि भारत के अंदर एक केंद्र सरकार, एक राज्य सरकार है। ज्यादा पावरफुल कौन है? केंद्र सरकार, है ना। तो यही होता है, इसी को कहते हैं संघात्मक सरकार, अर्ध संघात्मक सरकार, जिसमें क्या होती है, जो केंद्र सरकार होती है वो ज्यादा पावरफुल होती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि अवशिष्ट शक्तियों का सिद्धांत। अवशिष्ट शक्ति, शक्तियां का मतलब होता है जो, अ, ऐसे कानून होते हैं, ऐसे रेजिडुअरी पावर कहते हैं बेसिकली, कुछ ऐसी चीजें होती है जो उस टाइम नहीं थे। समझाता हूँ, इंटरनेट वगैरह 1950 में था? नहीं था। क्या इंटरनेट क्राइम था? नहीं था। इंटरनेट फ्रॉड था? नहीं था। बट उसके लिए कानून बनाना जरूरी था, ठीक है। तो उसके लिए कानून कौन बनाएगा? केंद्र सरकार बनाएगी, ठीक है। अ, और केंद्र सरकार बनाएगी, ये बात कहाँ लिखी हुई है? हमारे संविधान में लिखी हुई है। अच्छा, हमारे संविधान में कहाँ से हमने कॉपी करके डाला? कनाडा के संविधान से कॉपी करके डाला, ठीक है जी। आई होप ये बात आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बता रहा हूँ, 5 नंबर दोबारा से आएगा पक्का। चलो नेक्स्ट आते हैं, ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमारा लास्ट टॉपिक है, दैट इज उद्देश्य प्रस्ताव के कुछ प्रमुख बिंदु। अगर ये क्वेश्चन आता है तो सीधा 5 नंबर में, बट इसके चांसेस थोड़े कम रहते हैं क्योंकि थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है ये, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, देखो याद होगा आपको, मैंने आपको बताया था हमारी, अ, कॉन्स्टिट्यूशन, अ, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी संविधान सभा की पहली मीटिंग हुई थी 9 दिसंबर 1946, दूसरी हुई थी 11 दिसंबर 1946, तीसरी हुई थी 13 दिसंबर 1946, और जो 13 दिसंबर 1946 को हुई थी उसमें जवा-, जवाहरलाल नेहरू जी ने एक पर्चा दिया था, उस पर्चे के ऊपर हेडिंग लिखी हुई थी उद्देश्य प्रस्ताव, ठीक है। और ये पॉइंट है ना उसी पर्चे के अंदर लिखे हुए थे, यानी उसी पेपर के अंदर लिखे हुए थे। अब क्या क्या पॉइंट थे वही बता रखा है। एक्चुअल में ना उद्देश्य प्रस्ताव क्या होता है मैं आपको बताऊं। आप है ना अगर कभी अपनी ncert की बुक बिल्कुल पन्ना, अ, पोल साइंस की अगर बिल्कुल चैप्टर नंबर मतलब बिल्कुल खोलना शुरू करोगे ना तो आपको एक प्रियम्बल में आपको दिखाई देता हूं। चलो यार, प्रियम्बल ऑफ इंडियन constitution, ये इसे ही कहते हैं बेसिकली। आप मिल, मिल जाएगा ये, ये आपको, ठीक है, बुक के बिल्कुल फ्रंट पेज पे, अ, सॉरी बुक के थोड़ा सा आगे चल के आपको मिल जाएगा ये, एक दो पेज पलटने के बाद चैप्टर नंबर 1 से पहले, इंडेक्स से पहले होगा शायद ये। तो यही पेज था। अब इसी को थोड़ा एक्सप्लेन कर रखा है। इसमें देखो बहुत सारे वर्ड लिखे हुए हैं इस प्रियम्बल में, ठीक है। तो ये देखो sovereignty, social, uh, so, uh, socialist, secular, democratic republic, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो हमारे, अ, उद्देश्य प्रस्ताव किया, बट यहाँ पर इसको एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। तो हमारे बेसिकली हमारे जवाहरलाल नेहरू का ये कहना था कि ये जो पेपर मैं आपको दे रहा हूँ ना, इस पेपर में ये लिखा हुआ है कि हमारे संविधान का उद्देश्य क्या होगा, हम संविधान बना क्यों रहे हैं, मेन मोटिव क्या है हमारे संविधान बनाने का, क्या करेंगे हम संविधान बना के, ये सारी की सारी चीजें, ठीक है। चलो पहला पॉइंट यह है कि भारत एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य है, ठीक है, ओके। पहला है कि एक तरह से भारत जो है वो स्वतंत्र है, संप्रभु है, यानी हमारा इलाका है हमारा, हम किसी के अंडर नहीं है। और गणराज्य यानी कि हमारे देश के अंदर एक मंत्री जो है वो हमारे एरिया का ही बनेगा, ठीक है। क्या हमारा देश 1947 से पहले गणराज्य था? नहीं। गणराज्य का मतलब होता है कि उसी देश का कोई पर्सन उस देश का लीडर बने। जैसे कि हमारे देश का इस टाइम लीडर कौन है? M P, M S, M P, M L A, C M, ये सारे सारे भारतीय होते हैं, बाहर के नहीं होते ना, तो गणराज्य। बट 1947 से आपको पहले पता है कि ब्रिटिशर रूल करती थी, तो हेड जो होते थे वो ब्रिटिशर होते थे, है ना। तो पहला पॉइंट यह है उद्देश्य प्रस्ताव में कि भारत एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य रहेगा। दूसरा है कि ब्रिटेन के अधिकार में आने वाले भारतीय क्षेत्र, देसी रियासतें और देसी रियासतों से बाहर आने वाले जो हमारे संघ के अंग बनना चाहते हैं वह एक संघ होगा। मतलब ये बोला गया है कि जो जो भारत का एरिया बेसिकली जो ब्रिटिश, जो पहले ब्रिटिश के एरिया में आते थे वो वाला भारत का क्षेत्र, जो देसी रियासतें वाला एरिया है वो, और जो देसी रियासतों से बाहर वाला एरिया है जो भारत का अंग बनना चाहते हैं उनको एक, उनका एक संघ होगा, ठीक है। आप नोटिस करोगे ना तो भारत को यूनियन ऑफ स्टेट बोला गया है, ठीक है, यूनियन ऑफ स्टेट बोला गया है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि संघ की इकाइयां स्वायत्त होगी और इन और उन सभी शक्तियों का प्रयोग कर सकती है जो संघीय सरकार को नहीं दी गई है। बेसिकली मैं आपको बताऊं कि ये बोला गया है कि जो संघ होगा ना, संघ मतलब एक तरह से इंडिया एक संघ है, है ना। संघ की जो इकाइयां होगी ना, इकाइयां यानी पंजाब, हरियाणा, यूपी, ये सारे के सारे जो अलग अलग स्टेट होंगे, आ, उनकी जो पावर होगी ना, उनको भी पावर दी गई होगी, ओके, और वो अपनी पावर का भी उपयोग कर सकते हैं और जो संघीय सरकार को नहीं दी गई है। मतलब आपको पता है कि स्टेट में भी बहुत सारे कानून ऐसे होते हैं जिस पर स्टेट खुद फैसला ले सकती है, ठीक है। पंजाब में बहुत सारे ऐसे कानून हैं, है ना, जिस पर ज, मैं आपको इसका एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे फार्मर को ना छः हज़ार रुपये शायद महीना दिया जाता है, ठीक है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्कीम चलाई थी, बट वेस्ट बंगाल में ये लागू नहीं होता। क्यों? वेस्ट बंगाल में मना कर दिया गया था जो राज्य की सरकार थी। तो इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि जो संघ की इकाइयाँ ना वो स्वायत्त है, इंडिपेंडेंट है, वो अपनी मर्जी से काम कर सकती है। संघीय सरकार जो है, केंद्र सरकार उस पर दबाव नहीं डालेगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत के सभी लोगों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, कानून के समक्ष समानता, भाषण और अभिव्यक्ति की आज़ादी तथा मौलिक स्वतंत्रता की गारंटी और सुरक्षा दी जाएगी। मतलब वही है, बहुत सारे अलग अलग तरीके के अधिकार दिए जाएंगे हमारे भारत के लोगों को, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है कि अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यकों को, पिछड़े और जनजातीय क्षेत्रों के लोगों को, दलित को और अन्य पिछड़े वर्गों को समुचित सुरक्षा दी जाएगी। मतलब जो अलग-अलग टाइप के लोग हैं, हमारे अल्पसंख्यक है और हमारे पिछड़े वर्ग और जनजाति के क्षेत्र के लोग हैं, उनके साथ कोई भेदभाव वगैरह नहीं होगा, उनको सुरक्षा दी जाएगी। तो ये भी बात बोली गई थी हमारे प्रारूप उसमें उद्देश्य प्रस्ताव में, ठीक है। एक बार रिवाइज करवा दो दूसरा दोबारा से। पहला पॉइंट यह है कि भारत स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य रहेगा। दूसरा है कि भारत के एरिया में आने वाले सारे के सारे एरिया जो है वो मिलेंगे और भारत एक संघ होगा, ठीक है। और संघ की जो भी इकाइयां होंगी ना, उन सबके पास अपनी अलग-अलग पावर होगी। ये तीसरा पॉइंट है। चौथा पॉइंट है, भारत में जो भी लोग रह रहे होंगे उन सभी लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय और कानून वगैरह के समक्ष समानता दी जाएगी और अभिव्यक्ति की आज़ादी और ये सारी की सारी चीज़ें दी जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है कि जो अल्पसंख्यक है, पिछड़े और जनजातीय क्षेत्र के लोग जो है ना, जो दलित लोग हैं और अन्य पिछड़े वर्गों के लोग हैं, उनको भी सुरक्षा दी जाएगी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है कि गणराज्य की क्षेत्रीय अखंडता तथा थल, जल, आकाश की रक्षा सभ्य राष्ट्रों के कानूनों और न्याय के अनुसार की जाएगी। इसका मतलब है कि हम अपने एरिया यानी अपने एरिया की सुरक्षा थल यानी जमीन, जल यानी पानी, आकाश यानी आकाश यानी वो हमारा स्काई, इन सब की, इन सबसे सुरक्षा करेंगे अपने देश की, ठीक है। आपको पता है हमारे आ, आ, उसके लिए थल के लिए हमने इंडियन आर्मी बनाई है, है ना, बनाई क्या पहले से अपनी, ठीक है। हमारे पानी के लिए हम हमारी नेवी है, इंडियन नेवी है, ठीक है। और आकाश के लिए हमारी इंडियन एयरफोर्स है। तीनों रक्षा करती है देश की। कोई घुसेगा तो फिर सीधा राम नाम सत्य है बंदे का, है ना, इलीगल घुसेगा तो। तो ये वाला सिस्टम है बेसिकली, है ना। तो बेसिकली सुरक्षा की जाएगी। नेक्स्ट है कि भारत विश्व शांति तथा मानव कल्याण के लिए पूर्ण योगदान देगा, मतलब वो हर कोशिश करेगा जिससे दुनिया का अच्छा हो सके, शांति कायम हो सके, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि संप्रभु और स्वतंत्र भारत तथा इसके संविधान के की समस्त शक्तियां और सत्ता का स्रोत जनता है। इसका मतलब है भारत का जो संविधान है उस उसकी सारी की सारी पावर लोगों द्वारा आती है। इस लाइन का कहने का मतलब ये है कि संविधान लोगों द्वारा बनाया गया है और लोगों के लिए बनाया गया है, और अगर लोगों को लगता है कि संविधान में चेंज होना चाहिए तो कर देना चाहिए संविधान में चेंज, ठीक है। समझ आ गया बेसिकली? आई होप ये जो है वो आपको क्लियर हो गया हो। अब देखो एक दिक्कत क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। बात ये है कि मौलिक अधिकार वाला जो टॉपिक है, मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देश तत्व में अंतर, ये है ना वैसे तो चैप्टर नंबर वन में ऐड हो चुका है, ठीक है, बट कुछ स्कूल में क्या है चैप्टर नंबर टू भी करवा रहे हैं जो कि सिलेबस में नहीं है, बट वो कह रहे हैं कि नहीं करो, ये भी करना है। तो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि जो चैप्टर नंबर टू है वो आपका आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर आ रहा है तो मैं उसकी अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देश तत्व ऐड हो जाएंगे, और अगर नहीं आ रहा तो वो भी आप मेरे को बता देना, क्योंकि जब मैं इस चैप्टर के, हमारे चैप्टर नंबर वन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बनाऊंगा ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, विद आंसर बनाऊंगा, कैसे लिखना है वो भी बताऊंगा।
तो उसकी वीडियो में मौलिक अधिकार और नीति निर्देश तत्व में डिफरेंस जो है मैं ऐड कर दूंगा ताकि आपको किसी तरह की प्रॉब्लम ना आए। ठीक है जी, आई होप ये बात आपको पता चल गई हो। बाकी दोबारा से बता दूं कि हमारा Telegram Channel जो है इसको आप ज्वाइन कर लेना। और साथ ही में, और साथ ही में इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमारे जो अलग-अलग चैनल है, जैसे कि ये वाला मेन पॉइंट टेक, इस पे मैं बताता हूँ कि आप अर्निंग कैसे कर सकते हो। जैसे कि देखो यूट्यूब से वीडियो कॉप-, मतलब कॉपी करके आप अर्न कैसे कर सकते हो। साथ ही में मेरी, अ, वेबसाइट जो है, वेबसाइट से क्या अर्निंग होती है या नहीं होती और वेबसाइट कैसे बना सकते हो। ठीक है, आप मूवी डालकर यूट्यूब पे अर्न कैसे कर सकते हो, आप एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, लैपटॉप से एनिमेशन की वीडियो कैसे बना सकते हो, फ़ोन से एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो। ठीक है, अब मैंने जोमेटो से, अ, जो है वो नाइन थाउजेंड रुपये अर्न कैसे किए, ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर अपलोड कर रखी हैं। मैं बस ये चाहता हूँ कि इलेवेंथ में जा, ट्वेल्थ में जाने से पहले आप कम से कम एक साल में ह-, सौ डॉलर भी अर्न कर लो ना, तो मेरे लिए बहुत है, खुशी होगी मेरे को कि हाँ जी बच्चों ने बेसिकली अर्न किया है। ठीक है जी, आई होप ये बात आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई हो। बाकी, अ, अगर आपका कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। इस चैप्टर के एमसीक्यू मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और हिस्ट्री के भी चैप्टर का लिंक जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.